आज की ये वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाली है, खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो चित्रकला के पेपर को बहुत ही हल्के में लेते हैं। तो मैं उनको बता देना चाहूंगा कि स्टूडेंट आपका जैसे कि हिंदी में आपका 70 नंबर होता है, हिंदी को आप अच्छे से पढ़ते हैं, इसमें आपका 70 नंबर होता है, साइंस में, उसी प्रकार से मैथ में भी, सब में आपका जो 70 70 नंबर का अगर पूर्णांक है क्लास टेंथ वालों के लिए, तो उसी प्रकार से कला में भी, चित्रकला में भी आपका 70 नंबर का ही पूर्णांक रहता है। तो आप इसको हल्के में ना लें, क्योंकि अगर आप इसको हल्के में लेंगे तो आपका 70 नंबर जो है ये कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ इसमें कट जाएगा। तो इसलिए जितना मेहनत से और शिद्दत से आप जो है इन सब्जेक्ट्स को पढ़ते हैं, हिंदी हो, साइंस हो, मैथ हो, सोशल साइंस हो, उसी तरह से आपको चित्रकला की भी तैयारी करनी चाहिए। और उसी के लिए जो है मैं आज ये वीडियो लेकर के आया हूं। मैं आपको बताऊंगा ऐसे पांच चीजें, ऐसी पांच महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा मैं आपको। कितनी? पांच महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा जो कि चित्रकला पेपर में जो है ध्यान रखने योग्य बातें हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है चित्रकला का पेपर देते समय। तो ये वीडियो जो है क्लास टेंथ वालों के लिए है, क्लास टेंथ वालों के लिए है, चित्रकला का जो पेपर होने वाला है आपका, उनके लिए है ये वीडियो। तो जो बोर्ड पेपर होने वाला है आपका उसके लिए। चलिए देखते हैं। देखिए चित्रकला के पेपर में इन बातों का ध्यान रखने हैं। तो देखिए कौन कौन सी बातें हैं जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। पहले तो आपको पता होना चाहिए, जैसे कि 70 नंबर का पेपर होता है आपका, तो उसमें से जो है एक 45 नंबर का रहता है, एक 25 नंबर का, केवल दो चित्र बनाना रहता है आपको, जिसमें से उतना मिल जाता है। मैंने आपको सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आप वहां से भी ये सब चीजें देख सकते हैं, उसमें मैं टाइम नहीं वेस्ट करूंगा। तो आपको पहली बात तो ये पता होना चाहिए कि जैसे आपका सब सब्जेक्ट में सत्तर नंबर का होता है, उसी प्रकार से आपका art में भी, कहने का मतलब आपका चित्रकला में भी सत्तर नंबर का ही पूर्णांक होता है। तो आप इसको हल्के में तो बिल्कुल भी मत लीजिए, आप भी इसको अच्छे से तैयारी कीजिए। उसके बाद दूसरी चीज जो है, टाइम से आपको पहुंचना है एग्जाम सेंटर पर और टाइम से ही आपको पेपर को करना है। कहने का मतलब ये है कि आप टाइम से पहुंचे, टाइम गवा करके ना पहुंचे। पता चल रहा है कि आप सोच रहे हैं कि बहुत ही सिंपल सा पेपर है, कोई दिक्कत नहीं है, art का पेपर है, ये सोच करके आप हल्के में लिए हुए हैं पेपर को और आप थोड़ा सा लेट पहुंच रहे हैं, आपको बाहर कर दिया जाए पेपर हॉल से। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जैसे सारे सब्जेक्ट को बहुत ज्यादा सीरियसली लेते हैं, उसी तरह से आपको इसको भी, art को भी सीरियसली लेना है और आपको एग्जाम सेंटर पर टाइम से पहुंचना है। और जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है वो टाइम पर कॉपी कंप्लीट करना। ज्यादातर बच्चे क्या करते हैं, सोचते हैं कि कोई नहीं, बनाना ही तो है, लिखना थोड़ी है, चित्र बनाना है, थोड़ी देर में ही बना लेंगे। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि आपको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। एग्जाम हॉल में बैठने के बाद जब आपको कॉपी मिले तो आपको अपने काम पे लग जाना है। जितने भी टाइम का आपका पेपर रहेगा, जब तक आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे, पूरा का पूरा फोकस, पूरा का पूरा जो है आपका कंसंट्रेशन आपके पेपर पर होना चाहिए, कहीं इधर उधर नहीं होना चाहिए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं, अगर आप स्टार्टिंग में हल्के में लेंगे पेपर को और स्टार्टिंग का टाइम वेस्ट कर देंगे तो बाद में जब एक आध घंटे बचेंगे, एक एक घंटे बचेंगे या फिर आधे घंटे बचेंगे, तो आपको बहुत ही ज्यादा घबराहट होने लगेगी कि अभी तक तो मैंने कुछ बनाया ही नहीं, अब मैं कैसे कंप्लीट करूं अपना पेपर। तो इसलिए पहुंचते ही आपको अपने काम पर लग जाना है, बिल्कुल भी इधर उधर टाइम वेस्ट नहीं करना है, टाइम का आपको विशेष ध्यान रखना है।
उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि आपका जब कला का पेपर है तो उसी अकॉर्डिंग आपके जो गैजेट्स होंगे वो भी चीजें लगेंगी। जैसे कि आपको जो है कलर्स ले जाना होगा, आपको पता है, आपको रंग ले जाना होगा, पेंसिल वगैरह, इरेजर, शॉर्पनर और जो भी पेन वगैरह है, टीसी पेन वगैरह जो है पेपर वगैरह भरने के लिए, कहने का मतलब जो भी चीजें इसके लिए रिलेटेड हैं, जैसे कि स्केल हो गया आपका, पटरी जिसे बोलते हैं, मतलब कि रंग हो गया, पेंसिल हो गया, मिट्टा हो गया, कटर हो गया आपका, पेन हो गया, और वाटर कलर आप लीजिएगा मेरे अकॉर्डिंग। वाटर कलर में क्या होता है, आपको एक छोटा सा एक बॉक्स भी रखना पड़ेगा जिसमें आप पानी भर करके उससे लगा करके उसको आप कलर कर सकें। तो इसके लिए जो है आप वाटर कलर लीजिएगा। और एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि हिलने ना पाए, जहां पर आप वाटर कलर रखेंगे, पानी रखेंगे, वहां पर अगर कोई डेस्क बेंच वगैरह हिला देगा तो वो गिर जाएगा। तो ऐसा ना होने पाए, आप बिल्कुल शांत जगह पर बिल्कुल बैठिएगा, मतलब बिल्कुल डिस्टर्बेंस ना रहे। आप जहां बैठिएगा वहां पर कोशिश कीजिएगा इधर उधर आप खुद भी ना हिलें, बिल्कुल कंसंट्रेट होकर के अपना काम करें। उसके बाद फोकस ऑन पेपर, जब तक आपको एग्जाम हॉल में बैठना है पूरा का पूरा टाइम पे जो है आपको पेपर पर ही फोकस करना है, कहीं इधर उधर कुछ नहीं करना है, क्योंकि थोड़ी देर के लिए आप अगर इधर उधर लग जाएंगे तो आपको पूरा टाइम वैसे निकल जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। और फोकस करे रहने से यह भी होगा कि आपका कलर वगैरह खराब नहीं होगा, ना ही आपका पानी वगैरह गिरेगा, क्योंकि art के पेपर में बहुत ही ज्यादा सावधानियां बरतनी पड़ती हैं, क्योंकि कलर वगैरह करना रहता है, कुछ उसमें फिगर ड्रा करना रहता है। तो इसलिए ये पांच चीजें थी जो कि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थी आप लोगों के लिए, तो मैंने सोचा आपको बता देता हूं कि आप इन चीजों का जो है ध्यान रखिएगा। तो 70 नंबर का पेपर होता है आपका, बिल्कुल भी आपको हल्के में पेपर को लेना नहीं है, क्योंकि अदर सब्जेक्ट्स की तरह ये भी आपका 70 नंबर ही दिलाता है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कोई और किस Topic पे आपको वीडियो चाहिए, और चैनल को साथ आप जुड़े रहिए ताकि यहां से आप अपनी पढ़ाई की तैयारी जो है अच्छे से करते रहें। तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।